जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नए वीडियो में। दोस्तों, AIIMS के अंदर वैकेंसीज निकली हैं। जैसे कि आप जानते हैं, All India Institute of Medical Science, इसमें वैकेंसीज निकली हैं और EX SERVICEMEN के लिए भी इसमें वैकेंसीज हैं। जो भी EX SERVICEMEN 10th पास हैं, 12th पास हैं, ग्रेजुएट हैं, वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि टोटल कितनी वैकेंसी है, पे लेवल क्या रहेगा, EX SERVICEMEN के लिए एज रिलैक्सेशन क्या है, जो लोग सेना में नौकरी कर रहे हैं वो कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसमें क्वालिफिकेशन क्या रहेगा और इसमें फ़ीस और एग्जाम किस प्रकार से होगा। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन जो इसकी 6 अक्टूबर 2023 से स्टार्ट हो चुकी है और जो लास्ट डेट है फॉर्म्स को फिलअप करने की वो है 30 अक्टूबर 2023। दोस्तों, बात करें ग्रुप और पे लेवल की, तो ये जितने भी जो वैकेंसीज निकली हैं ये सारी ग्रुप सी की वैकेंसी हैं और जैसा कि आप जानते हैं ग्रुप सी की वैकेंसी में EX SERVICEMEN का कोटा होता है। इसमें पे लेवल की बात करें तो अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग पे लेवल है। कई पोस्ट हैं जो कि पे लेवल 1 में आती हैं जो कि 18,000 से 56,900 है। कुछ एक पोस्ट पे लेवल 2 में आती हैं जो कि 19,900 से 63,200 है और कुछ पोस्ट हैं जो कि पे लेवल 4 में आती है जो कि 21,700 से 69,100 है। दोस्तों, बात करें टोटल वैकेंसीज़ की, तो इसमें पहले देख लेते हैं कौन-कौन सी पोस्ट हैं। तो इसमें जैसे सोशल वर्कर की पोस्ट है, इसकी टोटल 2 वैकेंसीज हैं। ऑफिस स्टोर अटेंडेंट की 40 वैकेंसी हैं, एलडीसी की 32 वैकेंसी हैं, स्टेनोग्राफर की 34 वैकेंसी है, ड्राइवर की 16 वैकेंसी है, जूनियर वार्डन की 10 वैकेंसी है, हॉल अटेंडेंट की 8 वैकेंसी है, UDC की 2 वैकेंसी है, data entry operator grade A की 2 वैकेंसी है, जूनियर स्टेनो की 1 वैकेंसी है, सिक्योरिटी कम फायर जमादार की 1 वैकेंसी है और स्टोर कीपर कम क्लर्क की 85 वैकेंसी है। तो इस प्रकार से टोटल इसमें 233 वैकेंसीज हैं। दोस्तों, बात करें EX SERVICEMEN की रिजर्वेशन की, तो टोटल जितनी वैकेंसी है उनमें से 10% जो कोटा है वो EX SERVICEMEN को मिलेगा। दोस्तों, बात करें एज रिलैक्सेशन की, तो जैसा कि हर एक जॉब में होता है EX SERVICEMEN के लिए सेम वो कंडीशन अप्लाई होगी। जो भी EX SERVICEMEN है उनको सबसे पहले अपनी जो प्रेजेंट एज है उसमें से अपनी सर्विस को माइनस करना है, प्लस उनको 3 साल और माइनस करना है। उसके बाद उनको देखना है कि किसी भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए क्या एज रखी गई है, उस जो मैक्सिमम एज है उससे उनका जो एज है वो कम करने के बाद कम होना चाहिए। दोस्तों, बात करें सर्विंग सोल्जर्स की, तो जो लोग सेना में नौकरी कर रहे हैं और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं EX SERVICEMEN कोटे के अंतर्गत, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कंडीशन यह है कि उनको अगले साल 30 अक्टूबर 2024 से पहले पहले सेना से रिटायर होना होगा। तो जिन लोगों का भी डेट आ चुका है या आने वाला है और उम्मीद है कि अक्टूबर 24 से पहले पहले वो रिलीज़ हो जाएंगे, वो सभी भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें क्वालिफिकेशंस की, तो कुछ एक इसमें पोस्ट हैं वो क्लास टेंथ जो है उनके लिए हैं, कुछ एक पोस्ट हैं ट्वेल्थ के लिए हैं और कुछ एक पोस्ट हैं जो ग्रेजुएट के लिए हैं। और जिस किसी ने भी ARMY 15 साल नौकरी करने के बाद ARMY का जो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट जिनके पास है वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जैसा आप जानते हैं वो ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट होता है, तो आप उन पोस्ट पर भी अप्लाई कर सकते हैं जो जिनकी एलिजिबिलिटी जो है ग्रेजुएशन है।
दोस्तों, अभी बात करते हैं आपको कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पर एक आपको साइट पे जाके अप्लाई करना है जो है W W W dot AIIMS Bhopal dot E D U dot in. तो इस साइट पे जाके आपको छः अक्टूबर के बाद से कभी भी आप अपना ऑनलाइन जो फॉर्म है उसको फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें फ़ीस की तो इसमें अलग से EX SERVICEMEN के लिए नहीं दे रखा है, बाकी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए बारह सौ रुपये और S C S T P W D के लिए छः सौ रुपये की फ़ीस है। दोस्तों, बात करें एग्जाम की टोटल जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे होगा, तो सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। जिन पोस्ट के अंदर स्किल टेस्ट की अनिवार्यता है वहाँ पर आपको स्किल टेस्ट देना होगा और फाइनली आपका मेडिकल होगा। मेडिकल के बाद आपको इसमें जो वैकेंसी है इसमें आपको पोस्ट आपको मिल जाएगी। दोस्तों, अभी बात करते हैं सबसे पहले सीबीटी की। तो सीबीटी में किस किस टाइप से क्वेश्चन आएंगे, टोटल इसमें सौ क्वेश्चन होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और इसके सौ ही मार्क्स होंगे और इसके लिए आपको समय मिलेगा नब्बे मिनट का। देखते हैं इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे। तो इसमें जनरल नॉलेज और अवेयरनेस आएगी, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन आएगा, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ्स आएगा, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आएगी, फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स यानी कि एमएस ऑफिस, इंटरनेट, ईटीसी आएगा। तो ये सारे वो सब्जेक्ट हैं जो कि नॉर्मली सभी एग्जाम्स के अंदर आते हैं, तो इसकी कोई अलग से तैयारी करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन इसमें दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसकी आपको अलग से तैयारी करनी पड़ेगी। वो है कि जो आपका सीसीएस कंडक्ट रूल है उन्नीस सौ चौंसठ के और सीसीएस के जो लीव रूल्स हैं उन्नीस सौ बहत्तर के, तो ये आपको इंटरनेट से मिल जाएगा। तो आपको इसकी तैयारी करके जानी पड़ेगी कि इन रूल्स के अंदर क्या बताया गया है गवर्नमेंट के द्वारा और इसमें कौन-कौन सी चीज़ इसमें आती हैं। दोस्तों, ये एग्ज़ाम आप हिंदी या इंग्लिश दोनों में से किसी भी भाषा में अटैम्प्ट कर सकते हैं। सारे जो क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे, सभी के चार या पाँच विकल्प दिए होंगे जिनमें से आपको एक चूज़ करना होगा। 0.25 की नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत करेंगे तो आपका एक नंबर कट जाएगा। और मिनिमम सभी कैटेगरीज को कम से कम 35% इसमें मार्क्स को लाना होगा, उसके बाद ही उनको आगे की मेरिट के लिए कंसिडर किया जाएगा। दोस्तों, अभी बात कर लेते हैं हर एक पोस्ट की और उसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले पोस्ट रखी गई है सोशल वर्कर की, इसमें टेन प्लस टू मांगा गया है और इसकी जो एज है अट्ठारह से पैंतीस साल है। इसके बाद है नेक्स्ट पोस्ट आपकी ऑफिस ऑब्लिक स्टोर अटेंडेंट, इसमें टेंथ मांगा गया है, एज लिमिट इसकी तीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसके बाद जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है एलडीसी यानी कि लोअर डिवीजन क्लर्क की, इसमें ट्वेल्थ क्लास मांगा गया है। इसमें आपको स्किल टेस्ट देना होगा 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश के या फिर 30 वर्ड पर मिनट हिंदी के, दोनों में से कोई भी एक आपको देना होगा और आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। इसका जो एज लिमिट है वो 18 से लेकर के 30 वर्ष है। दोस्तों, इसके बाद स्टेनोग्राफी जो भी ट्वेल्थ पास है वो सभी इसका एग्जाम दे सकते हैं और एज लिमिट 18 से 27 है। ड्राइवर की पोस्ट के लिए टेंथ पास आवश्यक है, आपके पास heavy motor vehicle, light motor vehicle का लाइसेंस होना चाहिए और आपकी जो एज लिमिट है अट्ठारह से सत्ताईस होनी चाहिए। जूनियर वार्डन हाउस कीपर के लिए ग्रेजुएट मांगा गया है, इसकी जो एज लिमिट है वो पैंतीस सॉरी तीस से पैंतालीस साल आपकी मांगी गई है।
इसके बाद हॉल अटेंडेंट की पोस्ट है, इसमें टेन प्लस टू मांगा गया है और आपकी जो एज लिमिट है वो 21 से लेकर के 30 वर्ष तक की मांगी गई है। UDC के लिए आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, इसमें आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। स्किल टेस्ट सेम होगा जैसा कि एलडीसी का होगा और आपकी एज है वो 21 से लेकर 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इसके बाद data entry operator grade A, इसमें ट्वेल्थ मांगा गया है, एज आपकी 18 से 27 वर्ष के बीच होनी चाहिए। जूनियर स्केल स्टेनो हिंदी, इसमें आपका ट्वेल्थ पास मांगा गया है, एज आपकी 21 से लेकर के 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। सिक्योरिटी कम फायर जमादार की पोस्ट है, इसके लिए आपको टेन प्लस टू मांगा गया है और इसमें ज़्यादातर जो एक्स सर्विसमैन की पोस्ट है इसमें होंगी, क्योंकि इसमें अलग से दिया गया है कि आपका जो आर्मड फोर्सेस के अंदर आपका जो सर्विस है होना चाहिए। काफ़ी बढ़िया पोस्ट है, इसका जो एज है अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष मांगा गया है। इन सभी एज के अंदर आप अपना जब एक्स सर्विसमैन का एज निकालेंगे तो वो छूट करने के बाद आपको कैलकुलेट करना है कि आपने अपनी सर्विस माइनस करना और तीन साल माइनस करना, उसके बाद आपका जो एज है इसके बीच में होना चाहिए। दोस्तों इसके बाद स्टोर कम क्लर्क का पोस्ट है, इसमें ग्रेजुएट मांगा गया है और इसमें जो एज है अप टू थर्टी ईयर्स मांगी गई है। दोस्तों बात करें जॉब लोकेशन की, तो इसका जो जॉब लोकेशन है भोपाल में रहने वाला है, क्योंकि ये AIIMS भोपाल ने वैकेंसीज निकाली हैं। भोपाल देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया सिटी है रहने के हिसाब से, एजुकेशन मेडिकल सभी के हिसाब से इसका अच्छा सिटी है। तो दोस्तों ये थी सारी जानकारी, उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और एक्स सर्विसमैन के जॉब से रिलेटेड सारी वीडियोज़ के लिए बने रहें इसी चैनल पर मेरे साथ। दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।